हेलो दोस्तों, आज हम घर के सामान से ही बनाएँगे एकदम हेल्दी चटपटा नाश्ता। अक्सर दोस्तों हम शादियों में, त्योहारों में खा तो लेते हैं तला भुना, पर एक टाइम के बाद हमें हेल्दी नाश्ता चाहिए ही होता है। तो चलिए देर किस बात की स्टार्ट करते हैं। आज इसी नाश्ते को बनाने के लिए अब सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में ऐड करेंगे यहाँ पर हरी प्याज। जी हाँ दोस्तों, हमने इसका ऊपर का हिस्सा निकाल दिया है और जो पत्ते हैं उनको यहाँ पर बारीक कट कर कर लिया है। अगर आपके पास हरी प्याज ना हो तो आप यहाँ पर पालक को भी बारीक कट कर ले सकते हैं, दोनों में से कुछ भी चलेगा। और अब इसमें ऐड करेंगे हम सूजी। तो सूजी हम यहाँ पर दो चम्मच ऐड करेंगे, नॉर्मल वाले चम्मच है ये। और अगर आप कटोरी की मेज़रमेंट से कर रहे हैं तो आप यहाँ नॉर्मल छोटी वाली जो कटोरी होती है वो आधी ऐड करें। और दो चम्मच अगर सूजी जा रही है तो एक चम्मच ही बस यहाँ पर बेसन जाएगा। बेसन और सूजी बारीक मोटी जैसी भी आपके घर में हो वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और अभी फ़िलहाल में बिल्कुल थोड़ा सा पानी हम यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद इन सारी चीज़ों को हम एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे, क्योंकि जो सूजी होती है वो पानी में फूलती है। तो इस वजह से हम यहाँ पर सारी चीज़ों को मिक्स देने के बाद थोड़ी देर के लिए रेस्ट पर ज़रूर से छोड़ेंगे, जिससे जो सूजी है अच्छे से रेस्ट कर कर बढ़िया से फूल जाए, तभी तो नाश्ता हमारा अच्छा बनेगा। तो चलिए कम से कम पाँच मिनट के लिए इसको हम रेस्ट पर छोड़ देते हैं, इतने किचन में हम कोई और काम कर सकते हैं। तो पाँच मिनट अब यहाँ पर हो चुके हैं और आप देख ही सकते हैं सूजी हमारी काफ़ी टाइट हो गई है। जो हमने पानी डाला था वो भी सूख चुका है, इसका मतलब सूजी ने पानी अच्छे से पी लिया है और सूजी हमारी बढ़िया से फूल चुकी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कुछ सब्जियाँ। सब्जी ऐड करने से पहले सबसे पहले हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ मिर्च और अदरक। आप यहाँ पर इन चीज़ों का पेस्ट भी डाल सकते हैं। और साथ में डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप करी हुई और एक ही जाएगा इसमें टमाटर। टमाटर ऐड करने से इस नाश्ते में अच्छा खट्टापन आ जाएगा, तो अगर है तो ज़रूर से ऐड करिएगा। और थोड़ा सा हिस्सा हमने डाला इसमें गाजर का बारीक कट कर कर। आप गाजर को यहाँ पर कद्दूकस कर कर या फिर बारीक बारीक पीसेस में कट कर कर ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स देने के बाद अब हमने यहाँ पर लिए शिमला मिर्ची। मैंने कुल यहाँ पर आधा शिमला मिर्ची ही कट कर कर ली है। आप चाहे तो यहाँ पर पूरी शिमला मिर्ची भी ले सकते हैं, इसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर पत्ता गोभी भी ले सकते हैं। अपनी मनपसंद एक दो सब्जियाँ और भी ऐड कर सकते हैं। बस अब लास्ट में हम यहाँ पर ऐड करेंगे एक कप गेहूं का आटा। बिल्कुल नॉर्मल गेहूं का आटा है जो हम घर में चपाती या रोटियाँ बनाने के लिए यूज़ करते हैं। आप इस नाश्ते को पूरा का पूरा गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं अगर आप बेसन या सूजी ऐड ना करना चाहें। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक मिक्सर बनाएंगे। मिक्सचर हमारा ऐसा हो ना तो ज़्यादा पतला ही हो ना ही ज़्यादा गाढ़ा हो। तो पानी हमें थोड़ा-थोड़ा ही डालना है जिससे हमारी इसमें गुठलियाँ या लम्स ना पड़े। ऐसा ना हो एकदम से ज़्यादा डाल दे तो गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो आप देख सकते हैं जितना मैंने पानी डाला है उस हिसाब से ये मिक्सचर बनकर हमारा रेडी हो गया है। अगर हमारे पास टाइम है तो इसे दो मिनट के लिए हम रेस्ट पे सेट होने के लिए रख देंगे और अगर टाइम नहीं है तो आप इसको तुरंत भी बना सकते हैं। तो अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। हमें इस मिक्सचर में ना तो हमने दही का यूज़ किया है, ना हमने इनो का यूज़ किया है और ना ही हमें करना है। तो नमक के साथ अब जाएगा इसमें एक चौथाई चम्मच जीरा। जीरे से बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। अब डालेंगे थोड़ी सी कुटी हुई मिर्च। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं ना तो थोड़ा सा मिर्च का आप यहाँ पर अनुपात कम कर दीजिए और थोड़ा ही जाएगा यहाँ पर धनिया पाउडर और बिल्कुल एक चुटकी ही डालेंगे हम गरम मसाला। गरम मसाला बिल्कुल थोड़ा ही डालना है। अब सारी चीज़ों को हम यहाँ मिक्स दे देंगे। बिल्कुल बेसिक से मसाले डाले हैं हमने, जो हम सबके घरों में किचन में मसालेदानी के अंदर होते हैं। दोस्तों, अगर आपको और ऐसी हेल्दी रेसिपी चाहिए तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। तो मुझे इस मिक्सचर में पानी थोड़ा कम लग रहा था, ये बैटर हमारा थोड़ा गाढ़ा हो गया था, तो मैंने बिल्कुल थोड़ा सा पानी और इसमें डाला है। कुल मिलाकर हमें इस मिक्सचर को बनाने में डेढ़ कप पानी लग चुका है। बिल्कुल सही कंसिस्टेंसी का बैटर हमारा बनकर तैयार हो गया है। चमचे में भरकर ये नीचे इस तरीके से गिरना चाहिए। तो मिक्सचर तो हमारा रेडी है। अब लास्ट में डालेंगे इस बैटर की जान। जी हाँ, वो है धनिया पत्ती। धनिया पत्ती के बिना तो कोई भी मिक्सचर अधूरा है या फिर नाश्ता अधूरा है। अब इस धनिया पत्ती को भी हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स दे देंगे, यानी कि धनिया पत्ती हमारी अच्छे से रच बस जाए, इतना हमें यहाँ पर मिक्स देना है। तो चलिए नाश्ता बनाने का मिक्सचर बनकर हमारा तैयार है। अब गैस पे चढ़ा लेते हैं। एक भारी तले की कढ़ाई, पैन या नॉनस्टिक पैन जो भी हो आपके पास, या फिर कुछ भी ना हो तो तवा हो, तवा आप चढ़ा सकते हैं। बस उसको हल्का सा एक दो बूंद तेल डाल के नीचे से चिकना कर लें या ग्रीसिंग कर लें। इस बैटर को एक बार अच्छे से मिक्स देने के बाद चमचा भरकर आप बीच में इस तरीके से डाल दें और इसको हमें ज़्यादा नहीं फैलाना है, बिल्कुल थोड़ा ही हमें इस तरीके से फैलाना है और ये आसानी से फैल भी जाएगा, कोई इसमें दिक्कत आपको नहीं आएगी। इस नाश्ते की खासियत सबसे बड़ी यह है कि जैसे ही हम इस नाश्ते को फैलाते हैं या डालते हैं, ये नीचे से एकदम ड्राई होना शुरू हो जाता है। आप इस नाश्ते को चाहे तो खोलकर या फिर लीड लगाकर कम से कम आधा मिनट के लिए कम आंच पर अच्छे से पकने दें। आधा मिनट होने के बाद तो चलिए हम यहाँ पर लीड हटाकर देख लेते हैं, नाश्ता हमारा नीचे से अच्छे से कुक हो चुका है। देखने से ही पता लग रहा है नीचे तो नीचे ये ऊपर से भी कुक होने लग गया है, मतलब पकने लग गया है। बस ऊपर से कुछ डाल देंगे दो तीन बूंद ऑयल की। अगर आप तेल को बिल्कुल अवॉइड कर रहे हैं या बिल्कुल आप तेल नहीं खाना चाहते तो आप ना डालें और बस इसको किसी स्पैचुला से इस तरीके से उठा के आप पलट दीजिए और बहुत ईजिली ये पलट भी जाता है।
क्योंकि जो नीचे की सतह है वो हमारी अच्छे से ड्राई हो गई है। अगर सतह नीचे से ड्राई ना हो, गिलगिली सी रहे, जब भी हमें नाश्ते को पलटने में दिक्कत आती है, पर यह नाश्ता अच्छे से ड्राई हो चुका है, आप देख ही सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें आटे का और सूजी का इस्तेमाल किया है। तो चलिए पहला नाश्ता हमारा रेडी हो चुका है। तो इसी तरीके से एक बार मैं आपको दोबारा से इसको फैलाकर दिखा देती हूँ। हल्का सा तेल लगाया है नीचे, ज़रूरत है तो लगा लें, नहीं तो नहीं भी लगाएंगे ना तो एक बार हमने लगा चुके हैं, उसी में ही ये दोबारा भी बन जाएगा। अगर आपको लगे आपके किनारे थोड़े सेट नहीं आ रहे तो आप इस तरीके से चम्मच लेके किनारे आप सेट कर सकते हैं। वैसे तो ये स्मूथली ही फैल जाता है। तो चलिए लीड लगा देते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप लीड नहीं लगाना चाह रहे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आधा मिनट में ये अच्छे से नीचे से सूख जाएगा। बस इसी तरीके से हम, जैसे हमने पहले वाला बनाया था, बिल्कुल इसी तरीके से लीड हटाकर ऊपर से एक दो बूंदे तेल की डाल देंगे और नीचे से हम इसे पलट देंगे, क्योंकि नीचे की जो सतह है वो हमारी अच्छे से यहाँ पर पक चुकी है। इसी तरीके से हम दूसरी साइड से भी अच्छे से इसे पका लेंगे। इस नाश्ते को बनाने में कुछ भी नहीं है, सुबह सुबह की जल्दबाजी में सिर्फ पाँच मिनट की तैयारी से हम इस नाश्ते को बिल्कुल आसानी से इंस्टेंट बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो चलिए इसी तरीके से हम यहाँ पर फटाफट सारे नाश्ते बनाकर तैयार कर लेते हैं। आप देख ही सकते हैं कितना टेम्पटिंग और यमी लुक आया है हमारे नाश्ते का, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो चलिए सारा नाश्ता बनकर हमारा ये देखिए तैयार हो चुका है और सिर्फ एक कप आटे में हमारे यहाँ पर चार या पाँच पीस बनकर तैयार हो गए। अगर आपका परिवार बड़ा है तो आप मात्रा आटे की बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए, देखने से ही कितना हेल्दी नाश्ता हमारा ये लग रहा है और देखना ही क्या, ये खाने में भी हेल्दी है क्योंकि हमने इसको बहुत हेल्दी वर्जन में बनाया है। यानी कि हमने इसमें आटा, सूजी और बेसन का यूज़ किया है, या फिर चाहे आप इसे आटे से भी बना सकते हैं। और देखिए जैसे मैंने यहाँ पर आपको कट करके दिखाया है, बिल्कुल भी नाश्ता हमारा ऑयली नहीं है क्योंकि हमने इसको एक या दो बूंद तेल में ही बनाया है। अक्सर हम हरी प्याज से सब्जी या परांठे तो बना लेते हैं, पर इस तरीके से कभी नाश्ता नहीं बनाया होता, तो आप ज़रूर से नाश्ता एक बार ट्राई कीजिएगा। तो अगर नाश्ते की रेसिपी आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए thanks for watching.